फर्जी आधार कार्ड बनाकर रजिस्ट्री के दौरान मूल मालिक के बदले अन्य व्यक्ति को रजिस्ट्रार कार्यालय में खड़ा कर खेती की जमीन बेचे जाने का मामला उजागर होते ही मूल मालिक की ओर से पुलिस में शिकायत दर्ज की गई। मामले में गिरफ्तारी की संभावना के चलते शिवशंकर वंजारी और मदन भारती द्वारा गिरफ्तारी पूर्व जमानत देने की मांग कर हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई। याचिका पर सुनवाई के बाद न्यायाधीश विनय जोशी ने कहा कि फर्जी आधार कार्ड किसने बनाया, इसका खुलासा होना चाहिए। साथ ही मूल मालिक और उसकी पत्नी के रूप में रजिस्ट्रार कार्यालय में किसे खड़े किए गया, ये इसकी जानकारी केवल याचिकाकर्ता से ही प्राप्त हो सकती है। इससे दोनों को राहत देने से इनकार कर याचिका खारिज कर दी गई।
अभियोजन पक्ष के अनुसार कैलाश मेश्राम की पारशिवनी तहसील के बनपुरी में खेती है। एक दिन अचानक पता चला कि उसके नाम पर किसी व्यक्ति ने खेती बेच दी, जिस पर खरीदार का नाम दर्ज करने के लिए आवेदन किया गया। भतीजे द्वारा इसका खुलासा होते ही कैलाश ने इसकी छानबीन शुरू कर दी, जिसमें कैलाश नाम से किसी अन्य व्यक्ति को मालिक बताकर बालशंकर मिश्रा को खेती बेचे जाने की जानकारी उजागर हुई। खरीदार से मिलने पर उसने बताया कि याचिकाकर्ता शिवशंकर वंजारी ने इस खरीदी बिक्री को अंजाम दिया। इससे कैलाश ने शिवशंकर से मुलाकात की, लेकिन उसने इससे इनकार कर अन्य व्यक्ति के सिर पूरा मामला मढ़ दिया। आश्चर्यजनक ये था कि किसी अन्य महिला को भी रजिस्ट्रार कार्यालय में दिखाकर खेती बेचने की पत्नी की सहमति बताई गई थी। उल्लेखनीय है कि अन्य याचिकाकर्ता मदन भारती ने खेती की खरीदी बिक्री के दौरान रजिस्ट्रार कार्यालय में खेती के मूल मालिक होने की पहचान गवाह के रूप में की थी। शिवशंकर का मानना था कि जिसे कैलाश मेश्राम बताया गया उसे वह नहीं जानता है। अन्य तीन लोगों ने संबंधित व्यक्ति कैलाश मेश्राम होने की जानकारी देकर भेंट कराई थी। खरीदार से उसे चेक के माध्यम से दो लाख पचास हजार रुपए मिले थे। बैंक से निकालकर उसने तुरंत ही बेचने वाले को दे दिए थे। खरीदी के लेन देन में मिश्रा ने उसे जबरन पाँच लाख रुपए दिए थे, वह भी लौटा दिए थे। सुनवाई के बाद अदालत का मानना था कि जब तक हिरासत में लेकर दोनों से सघन पूछताछ नहीं होती है, तब तक पूरी जांच संभव नहीं है। अतः अदालत ने राहत देने से इनकार कर दिया।